आज हम बनाएंगे बहुती चटपटे और मसालेदर जीरा आलू चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं इसके लिए हम ले रहे हैं पांच उबले हुए आलू जिने हमने छील लिया है इसे हम चोट-चोटे पिसेज में कट कर लेंगे लीजिए हमने आलू कट कर लिये हैं अब गैस पर रखेंगे पैन और उसमें टू टेबल स्पून रिफाइंड ओल डालेंगे आफ टीजपून जीरा वन फोर टीजपून पिसी सोट लो मीडियम फ्लेम पर हमें से चलाना है उसके बाद जोबले हुए आलू हमने कट करके रखे हैं वो डाल देंगे स्वादा नुसा सेंदा नमक डालेंगे हाफ टीस्पून लाल मिर्च पाउडर हाफ टीस्पून काला नमक हाफ टीस्पून अमचुर पाउडर हाफ टीस्पून भुना जीरा पाउडर वन फोर टीस्पून काली मिर्च पाउडर वन फोर टी स्पून अनारदाना पाउडर ये आप्शनल है अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे और चटपटा बनाने के लिए स्प्रिंकल करेंगे चाट मसाला और धनिया और थोड़ा सा नीबू का रस डाल कर इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और एक दो मिनट ढखने के बाद गैस की फ्लेम बन कर देंगे लीजिए हमारे चटपटेदार मसालेदा जीरा आलू बन कर तैयार है अगर आपको मेरे वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक करें शियर करें और सब्सक्राइब करें तब तक के लिए स्वस आते रहें